कभी आती है और कभी चली जाती है Tuesday Tales with RJ Pratik FM बोले तो रेडियो से रीपर मैं प्रतीक आता हूँ Tuesday को खास Tuesday Tale में और आज की कहानी मुझे भेजी है कानपूर से टीना आहो जाने कहानी है राजिस्तान के एक गाउं की जहां पर एक मैक्ती अपनी लाइफ से बहुत जादा परिशान रहता है क्योंकि उसकी लाइफ में कोई न कोई प्रॉबलम उसके सामने आ जाती है जिसकी वज़े से वो एकदम दुखी हो जाता है और जीवन से कहीं न कहीं वो हार मान लेता है इसे बीच उसे पता चलता है कि गाउं में एक काफिले में पीर बाबा आया हुए है जिससे उसकी जो प्रॉबलम है उसका उसको समधान मिल जाएगा खैर लोगों की बाते सुनकर उसने भी ये निश्या कि चलके पीर बाबा से मिला जाए काफिले में वो पहुँचकर पीर बाबा से मुलाकात करने के लिए अपना इंतजार करता है उसकी बारी आती है और उस वेक्ती ने पीर बाबा को ये बताया कि वो जो प्रॉबलम से हैं कभी उसकी प्रॉबलम आती है कभी परिवार की समस्याँ हैं कभी आर्थिक समस्याँ हैं और कभी स्वास की समस्याँ हैं इतनी समस्याँ हैं कि उसका पूरा जीवन समस्याओं से भरा हुआ है और ऐसे में वो चाहता है कि एक खुशाल और एक शान्ती पूर जीवन बिताना चाहता है उन्हें ने बोला कि मैं तुम्हारे इस सवाल का जवाब दूँगा लेकिन एक छोटा सा काम अभी तुम्हें करना है तो वैक्ती ने बोला हाँ हाँ मैं एकदम तयार हूँ क्या करना है बाबा ने बोला कि आज रात तुम्हें जो काफिले में उट हैं ये सौ उट हैं, इनकी रखवाली करनी हैं, और जब ये सारे बैठ जाएं, तब तुम सो जाना, और फिर मुझसे सुबह मुलाकात करना, रेखी ने बोला, इतने ही करना है, ठीक है, मैं ये काम करता हूँ और आपसे कल मिलता हूँ, खेर सुबह हुई, पीर वाले बाबा उसस साथ ये हुआ होगा, कि कुछ उट बड़े अराम से बैठ गया होगे, और कुछ को तुमने प्रयास करके बैठाया होगा, और कुछ को प्रयास करने के माद भी तुमने सोचा हुआ कि ये बैठ गया, लेकिन वो बैठे नहीं होगे, और कुछ अपने आप बैठ गया होगे, ऐसे ही हुआ था तुम्हारे साथ ना गती बोलता हाँ बिल्कुल बिल्कुल यही हुआ था मेरे साथ तो बाबा ने मुश्कराया हैर सुबह हुई पीर वाले बाबा उससे मिलने आया और बोले कि कर राद तो अच्छी नीद आई होगी तुम्हें उसने बोला नहीं बाबा एकदम नहीं मैं सोही नहीं पाया कोई उट बैठा ही नहीं सारे उट एक साथ बैठा ही नहीं मैं सोही नहीं पाया बाबा ने बोला कि कलना तुम्हारे साथ यह हुआ होगा कि कुछ उट बड़े अराम से बैठ गया होगे और कुछ को तुमने प्रय तो बाबा ने मुस्कुराया यही जीवने और जीवन की समस्याएं समय के हिसाब से अपने साथ वो खत्म हो जाती है यानि कि उनका हल हमें मिल जाता है कई बार हम बहुत प्रयास करतें उन समस्याओं का समधान करने के लिए तो हमें समस्याओं का हल मिल जाता है और कई बार जब समस्याओं को समय पर छोड़ देते हैं तो वो समस्याओं खुद पर खुद सॉल्व हो जाती हैं यानि की उनका समधान हो जाता है ऐसा कहते हैं बाबा ने मुस्कुराया और उस वेक्ति को इशारा किया प्रॉब्लम लाइफ की एक पार्ट है जिसे हम सॉल्व करते हैं खुद पर खुद कभी कभी सॉल्व हो जाती है और कुछ को समय पर छोड़ देना चाहिए इसी आटिट्यूड के साथ आप चलिए वेल मैं अभी आँसे रुकसत होता हूँ मिलता हूँ नेक्स ट्यूजडे यूजडे टेल में आपके साथ थांक यू सो मन्स